गाइस आपको तो पता ही चल गया है कि आज हम लोग एक secret base बनाने वाले हैं। तो सबसे पहले हमें इस secret base का गेट बनाने के लिए यहाँ के ब्लॉक्स को हटाना होगा। फिर अब इसके बाद मैं वाइट कंक्रीट का यूज़ कर रहा हूँ। वैसे इसके जगह पर और कोई ब्लॉक भी यूज़ कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। और यहाँ पर रेडस्टोन कंपैरेटर हो गया और इसी के साथ ऐसे ही इसे लगा देना है। एंड अब इसके ऊपर माइन कार्ट वाला होपर लगा देना है और फिर रेडस्टोन को लेकर यहाँ ब्लॉक के नीचे। एंड अब यहाँ एक रेडस्टोन टॉर्च लग गई और इसके बाद अपने को यहाँ पर एक स्टिकी पिस्टन लगाना है। ओके गाइज, अब अपनी मशीन ना पूरा बन चुकी है। अब तुम लोग ये देखो कि मैं इस होपर में कुछ भी डालूंगा तब यहाँ से ब्लॉक हट जाएगा और नीचे जाने का रास्ता खुल जाएगा। एंड फिर इस होपर में जो कुछ भी है उसे निकालने के बाद ये ऑटोमेटिक अपने आप बंद भी हो जाएगा। और गाइज इस base में मैं एक ऐसा सीक्रेट रूम बनाने वाला हूँ जिसमें एक तरफ बेडरूम होगा तो दूसरी तरफ एक सीक्रेट हॉल होगा। और अगर बेडरूम में हो तो सीक्रेट हॉल नहीं दिखेगा एंड सीक्रेट हॉल में हो तो वहां से बेडरूम नहीं दिखेगा। और एक बात और बताऊँ, उस सीक्रेट हॉल में एक ऐसा सिस्टम होगा, चलो छोड़ो जाने दो, बाद में खुद ही देख लेना जब बनाऊंगा। तो ओके गाइज, अभी मैंने इस base के मेन एरिया को पूरा अच्छे से डेकोरेट कर दिया है और यहाँ पर एक छोटा सा फार्मिंग एरिया बनाया है। एंड यहाँ पे मैंने minecraft के सारे आर्मर को लगाया है जो कि बहुत बढ़िया दिख रहे हैं। और अगर कभी मुझे इमरजेंसी में नेदर वर्ल्ड जाना हो तो उसके लिए नेदर पोर्टल भी है। और हाँ यार, मैंने ये आयरन गोलम को यहाँ पे इसलिए स्पॉन किया है क्योंकि कभी कभी क्या होता है कि नेदर पोर्टल से मोब्स आ जाते हैं इस base के अंदर, तो उनसे प्रोटेक्शन के लिए गोलम को मैंने यहाँ रखा है। और यहाँ इस तरफ भी चेस्ट, क्राफ्टिंग टेबल, फर्नेस वगैरह रखा हुआ है। और हाँ, मैं सोच रहा हूँ कि बता ही देता हूँ। देखो यहाँ एक सीक्रेट चेस्ट होगी जिसके अंदर अगर हम कुछ भी रखते हैं तब वो यहाँ से गायब होकर अपने आप सीक्रेट हॉल में रखी हुई चेस्ट के अंदर जाकर स्टोर हो जाएगी। वो भी हर एक आइटम के लिए अपनी एक अलग चेस्ट होगी। जैसे अगर मैं इस चेस्ट में डायमंड डालूंगा तब वो डायमंड वाले चेस्ट में स्टोर होगा, गोल्ड डालूंगा तो वो गोल्ड वाले चेस्ट में स्टोर होगा। एंड इसमें मैं केवल महंगी चीज़ों को ही रखूंगा और नॉर्मल चीज़ों को तो मैं इन सब चेस्ट के अंदर रख सकता हूँ। और मेरे पास एक बहुत मस्त आइडिया इस चेस्ट को छुपाने का, लेकिन पहले मैं एक सीक्रेट रूम बनाऊंगा तब ये काम करूंगा। तो ओके गाइज, हमारा सीक्रेट रूम यहाँ होगा जिसको बनाने के लिए मैंने इतनी जगह को खाली कर दिया है। फिर अब हमें गेट के बगल में लाइन से स्टिकी पिस्टन लगाने, फिर इनके ऊपर बुक सेल्फ को रखना है एंड दूसरी तरफ भी सेम यही करना है। एंड अब ये हो जाने के बाद हम लोगों को ठीक इसी के ऊपर स्टिकी पिस्टन लगाकर बुक सेल्फ को लगाना है और बिल्कुल सेम दूसरी तरफ भी यही करना है। तो ओके गाइज, अभी मैंने पूरे छत पे वुड प्लैंक्स लगा दिए हैं, जिसके बाद बुक सेल्फ और प्लैंक्स सेम ही लग रहे हैं, किसी को पता भी नहीं चलेगा और सीक्रेट सीक्रेट ही रहेगा। एंड अब हमें पिस्टन के पीछे रिपीटर लगाना है, फिर दूसरी साइड में भी रिपीटर को लगाने के बाद यहाँ स्टोन ब्लॉक, फिर इसके बाद रेड स्टोन से इन सारे रिपीटर्स को कनेक्ट करना है और इसके दूसरी साइड में भी यही करना है। लेकिन गाइज इस साइड में यहाँ इस ब्लॉक पर एक रेड स्टोन टॉर्च लगानी होगी। फिर गाइज यहाँ इस कोने में रेड स्टोन और एक स्टोन ब्लॉक। और गाइज सच्ची में इसको बनाना बहुत आसान है, अगर तुम सोचो कि मुश्किल है तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। और अब हमें ऊपर वाले पिस्टन को रेड स्टोन से कनेक्ट करने के लिए यहाँ के ब्लॉक्स को हटाना होगा, फिर बिल्कुल सेम वही करना है जो नीचे किया था, रिपीटर को लगाकर इन सबको रेड स्टोन से कनेक्ट करना होगा। एंड इसके दूसरी साइड में कैसे करना है वो तुम खुद देख लो।
अब ये 4 ब्लॉक्स तोड़ने के बाद यहाँ रेड स्टोन एंड यहाँ पर एक रिपीटर, यहाँ पर एक कॉम्पेरेटर, फिर यहाँ पर एक वुड प्लैंक एंड अब हमें बाहर के साइड से इसको व्हाइट कॉन्क्रीट से कवर करना है एंड फिर एक आइटम फ्रेम को लगा के इसमें शॉर्ट को लगा देना है। अब तुम लोग ध्यान से देखना क्या होता है इस तलवार को घुमाने पर। अभी ये बुक सेल्फ इस तरफ है ना, आप देखो इधर आ गया ये। और गाइज ये हमारा एक बहुत बड़ा सीक्रेट हॉल है, क्योंकि अभी मुझे एक काफ़ी अच्छा सिस्टम भी बनाना है इस सीक्रेट हॉल में। तो ओके गाइज अभी तक काफ़ी कुछ रेडी हो चुका है एंड ये रहा मेरा बेडरूम जो कि छोटा है लेकिन बहुत सही लग रहा है। एंड इधर साइड में एक बहुत बड़ा सीक्रेट हॉल और यहाँ पर पूरा सॉर्टिंग सिस्टम बनेगा। लेकिन उससे पहले मैं इस सीक्रेट चेस्ट को छुपाने वाला हूँ। तो ओके यार, अब ट्रैपडोर लगाने के बाद ये बहुत सुंदर लग रहा है एंड किसी को पता भी नहीं चलेगा कि यहाँ पर कहीं चेस्ट रखी हुई है। तो गाइज अभी ना मैं सीक्रेट हॉल के अंदर आ चुका हूँ एंड वो रही हमारी चेस्ट जिसको अभी हम छुपा कर आ रहे हैं। एंड अब हमें पीछे से 2 ब्लॉक छोड़कर इस जगह पर लाइन से टोटल 5 चेस्ट लगाने हैं। तो गाइज चेस्ट लग चुकी है एंड अब मुझे इन सब चेस्ट में एक एक हॉपर को अटैच करना होगा, जिसके बाद मुझे 2 ब्लॉक्स छोड़ के पूरे 5 रिपीटर लगाने हैं। तो फिर अब रिपीटर के आगे और पीछे स्टोन को बिल्कुल इस तरीके से लगाना है, ठीक है। और जो मैंने 2 ब्लॉक्स छोड़े थे ना उसको मैंने इसी काम के लिए छोड़ा था क्योंकि मुझे यहाँ पर रेड स्टोन टॉर्च लगानी थी। ऑल राइट गाइज, अब बहुत कम काम बचा हुआ है, तो अभी जल्दी से हमें यहाँ ऊपर के बैक साइड में कंपैरेटर को रखना है। ओके गाइज, ये काम होने के बाद तब दोबारा हॉपर को लगाना है, लेकिन नीचे वाले हॉपर के साथ अटैच नहीं करना है, इसको कंपैरेटर के साथ अटैच करना है। तो गाइज अभी हमें रेड स्टोन लेना है, फिर इन सारे स्टोन पर लगा देना है और इधर एक चेस्ट को रखना है।
फिर पीछे से 2 हॉपर लगाने हैं। तो गाइज इस चेस्ट को मैं इसलिए बना रहा हूँ क्योंकि इसके अंदर हमारा कोई भी महंगा सामान नहीं आएगा, इसके अंदर केवल वो आइटम्स आएंगे जिनके लिए हमने अलग से कोई भी चेस्ट नहीं बनाया है। तो अब ये इस वाले हॉपर में अपने को 4 स्टोन और 1 डायमंड डालना है। एंड गाइज ये जो डायमंड कम हो रहे हैं ना, ये अपने आप 41 पे जाके रुक जाएंगे। देखो कहा था ना रुक जाएंगे। और फिर दूसरे में आयरन के बदले गोल्ड डालना है और तीसरे के साथ भी यही करना है, लेकिन आगे वाले ब्लॉक में एमरल्ड डालना है। और फिर चौथे हॉपर में भी 4 स्टोन और 1 आयरन डालना है। एंड फिर अब लास्ट वाले हॉपर में भी स्टोन और TNT डालना है, क्योंकि यार इस चेस्ट के अंदर हम TNT को स्टोर करेंगे। तो चलो गाइस अभी मैंने इसे थोड़ा बहुत सजा दिया है, दिखने में भी बढ़िया लग रहा है। तो चलो गाइस अभी हम इसको टेस्ट करके देख लेते हैं कि ये सॉर्टिंग सिस्टम काम कर भी रहा है कि नहीं। ट्रैपडोर हटाना है, चेस्ट दिख रही है, इसको खोलना है। फिर इसमें मैंने iron, TNT, emerald, gold sign board को डाल दिया है। चलो गाइज अब चलकर देखते हैं कि सारे आइटम्स अपने अपने चेस्ट के अंदर है कि नहीं। गोल्ड अपने ही चेस्ट में है, एमरल्ड भी अपने ही चेस्ट में आई है एंड आयरन भी अपने ही चेस्ट के अंदर आई है और यार TNT भी अपने ही चेस्ट के अंदर है। और अब तुम लोग ये देखो कि अनसॉर्टेड चेस्ट के अंदर साइन बोर्ड आया है, क्योंकि इसके लिए मैंने अलग से कोई भी चेस्ट नहीं बनाई थी। यानी इसका मतलब ये है कि पूरा का पूरा सिस्टम बिल्कुल अच्छे से काम कर रहा है। और यार एक बात बताओ, इधर आओ, अगर आपको ये secret base अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर देना और कमेंट में बताना कि ये कैसा बना है, और इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर देना क्योंकि कुछ दिन बाद एक बहुत मस्त वीडियो आने वाली है।